और ISRO गगनयान मिशन के बाद अंतरिक्ष में अपना अंतरिक्ष स्टेशन लॉन्च करने की योजना बना रहा है। ISRO प्रमुख K Sivan ने आज दिल्ली में इसकी जानकारी दी। उन्होंने कहा कि ये महत्वाकांक्षी परियोजना गगनयान मिशन का विस्तार होगा। मिशन chandrayaan-2 और अन्य अंतरिक्ष कार्यक्रम की तैयारियों के बारे में अंतरिक्ष विभाग और ISRO की ओर से ये जानकारी दी गई।
केंद्रीय अंतरिक्ष राज्य मंत्री Jitendra Singh और ISRO प्रमुख K Sivan ने गुरुवार को दिल्ली में प्रेस कॉन्फ्रेंस की, जिसमें भारत के अंतरिक्ष कार्यक्रमों की तैयारियों और योजनाओं के बारे में जानकारी दी गई। ISRO प्रमुख K Sivan ने कहा कि मानव अंतरिक्ष मिशन गगनयान के लॉन्च के बाद गगनयान प्रोग्राम का विस्तार करना होगा, जिसके तहत भारत का अपना स्पेस सेंटर लॉन्च करने की योजना है।
We are planning to have the a separate space station. Now we don't want to be part of the other one because we are want our space station is going to be very small, and we will be uh, launching a small module, and that module will be useful for carrying out the micrographic experiment.
केंद्रीय मंत्री Jitendra Singh ने बताया कि दो हज़ार बाईस में भारत की पचहत्तरवीं स्वतंत्रता की वर्षगांठ के मौके पर गगनयान के जरिए मानव मिशन को अंतरिक्ष में भेजने का संकल्प लिया गया है, जिसकी योजना और तैयारी की निगरानी के लिए विशेष सेल बनाया गया है।
An exclusive special cell has been created called the Gaganyaan National Advisory Council to monitor the planning, the preparation of this mission, which of course, as you would have realized, would be called Gaganyaan.
ISRO पंद्रह जुलाई को chandrayaan-2 लॉन्च करने जा रहा है। chandrayaan-2 के साथ ऑर्बिटर, लैंडर और रोवर चंद्रमा में भेजा जाएगा। ISRO प्रमुख ने बताया कि देश के आम आदमी के हित में ये मिशन है।
It's like uh, that uh, now a lot of discoveries it is going to give, like a minerals. Even sometimes you may get that, uh, you know, that the helium three, it may be useful as a fuel. Like that, many such things will be, discovery will come, that discovery will be useful that for the common man.
अंतरिक्ष कार्यक्रम के तहत ISRO मिशन वीनस पर काम कर रहा है और दो हज़ार तेईस तक ये पूरा हो जाएगा। ISRO की तैयारी सूर्य तक उपग्रह भेजने की है और इसके लिए भी बड़े स्तर पर तैयारियां शुरू की जा चुकी हैं। नवविक्रम सिंह, Rajya Sabha TV.